पस्चिम मंगाल के मेरे भाईयों और बहनों आज भक्ति की शक्ति ऐसी है कि ऐसा लग रहा है जैसे मैं दिल्ली में नहीं लेकिन आज मैं बंगाल में आपके बीच उपस्तित हूँ बंगाल के मादूर्गा के भक्तों ने मेरे स्वजनों ने मुझे बुलाया है मुझे इस अवसर से जुड़ने का बहुत बड़ा सौभागी मिला है जब आस्था अप्रमपार हो मादूर्गा का अशिरवाद हो तो स्थान स्थिती परिस्थिती से आगे बढ़कर पूरा देश ही एक प्रकार से बंगाल मय हो जाता है बंगाल हो जाता है ऐसी कोई जगा नहीं जहां इन दिनों गराम बांगला और शोर बांगला के रंग और मादूर्गा के नवरूप की जलक न दिखाई देती हो दूर्गा पजा का पर्व भारत की एकता का पर्व भी है भारत की पूर्णता का भी पर्व है बंगाल की दूर्गा पुजा भारत की इस पूर्णता को एक नई चमक देती है नए रंग देती है नए श्रंगार देती है ये बंगाल की जागरूत चेत्रा का बंगाल की अध्यात्मिक्ता का बंगाल की अईतिहासिक्ता का प्रभाव है पवित्र सस्थी के इस पुन्य अवसर पर मैं बंगाल की पवित्र पुन्य भूमी आज आधर पुर्वक नमन करता हूँ बंगाल की भूमी से निकले महाल व्यक्तित्वों ने जब जैसी आविश्यक्ता पड़ी सस्त्रव और सास्त्र से त्याग और तपस्या से मा भारती की सेवा की है बंगाल की माटी को अपने माथे से लगा कर जिनोंने पूरी मानवता को दिशा दिखाईगी उनसी नाम प्रिश्ण परमाउस स्वामी विवेखानन चैतन्य महाप्रभू श्री अर्विंदो बाबा लोकनात श्री ठाकुर अनुकुल चंद्र मा आननमई ऐसे अंगिनत अंगिनत रुशी परंपरा के महानु भाव को महर्शियों को तपस्वियों को आज मैं आदर पूर्वक नमन करता हूँ जिनोंने बंगाली नहीं पूरे देश के समस्कारों को घड़ा उन गुरुदेव रविंदराजी टागोर बंकिम चंद्रजी चट्रपध्याई शरत चंद्रजी चट्रपध्याई को भी मैं आदर पूर्वक प्रणाम करता हूँ जिनोंने भारतिय समाज को नहीं रहा दिखाई नहीं चेतना जगाई उन इश्वर चंद्रविद्यासागर, राजा राम महुनराय, गुर्चंद्र ठाकोर, हरीचंद ठाकोर, पंचानन बर्मा का नाम लेते हुए ही एक नई चेतना जगती है आज अवसर हैं उन सब के सामने ससिष जुकाने का, जिनोंने भारत के स्वतंत्रता आंदोलन को जीवन्त किया, नई उर्जा से भर दिया ऐसे नेता जी सुभाचंद्र बोश, शामा प्रशाद मुखर जी, शहित खुदराम बोश, शहित प्रफुल चाकी, मास्टर दा सुर्यसेन, बागा जतीन को हम सब आज नमन करते हैं, जिनोंने मा भारत की सेवा में अपना जीवन लगा दिया हैसी मा शारदा, मातंगिनी हाजरा, रानी राश्मनी, प्रितिलता वादेदार, सरला देवी चोधरानी, कामिनी राय को आज प्रणाम करने का एप पल है जिनोंने विज्ञान के खेत्र में भारत का भारत का पर्चम पूरी दुनिया में लहराया ऐसे जग्दिश्चंद्र बोस, सत्तेंद्रनाद बोस, आचारिय प्रफुल चंद्र राय आज जब विज्ञान का यूग उनको हर पलियाद करता है, मैं भी आज उन महानुभावों को नमन करता हूँ आज के भारत को घणने में, समारने में, बंगाल का इतना बड़ा योगदान है, इतने सारे नाम है, कि शाम हो जाएगी, लेकिन नाम खत्म नहीं होंगे कला संगीत जगत की ही बात करे तो, काजी नजरुल इसलाम, सत्यजीत रे, रुत्वी गटक, म्रणाल सेन, सुचीतरा सेन, उत्तम कुमार, कितने ही नाम है, जिनोंने पूरी दुनिया में भारत का नाम रोशन किया है वैसे बहुत से लोगों को ये भी पता नहीं होगा, कि दुरगा स्वरूप, मा भारती की जो तश्वीर, आज करोडों भारतियों के दिल में बसी हैं, वो तश्वीर भी सबसे पहले, मंगाल में, अबनिंद्रनाथ टेगोर जी ने बनाई थी बंगाल के लोगों में एक ऐसी आत्मशक्ति हैं, जिसके कारण वे हर खेत्र में आगे बढ़कर उपलिप्दिया पाते हैं बंगाल के लोगों ने देश को प्रगति के मार्क पर आगे बढ़ाया है, आज भी बढ़ा रहे हैं और ये मेरा विश्वास है कि बविश्य में भी बंगाल के लोग देश का गौरव इसी तरब बढ़ाते रहेंगे, अभी इस कारके में उपस्तित, आप सब भी बंगाल के विकास में अपना योगदान दे रहें, आज के पामन दिन मैं सभी का स्मरण करता हूँ, अथा सक्तियों से भर्यू ही बंगाल की जनता को मैं आदरपुर्वक नमन करता हूँ, साथियों, इस बार हम सभी कोरोना के संकट के बीच दुर्गा पुजा मना रहे हैं, मा दुर्गा के भक्त, पंडालों के आयोजकों, सब ने इस बार अध्व्यूत संयम दिखाया है, संख्या पर भले असर पड़ा हो, लेकिन भव्यता भही है, दिव्यता भही है, आयोजन भले ही सिमीथ हैं, लेकिन उत्सव का रंग, उलास, आनन, असमीथ है, यही तो बंगाल की पहचान है, यही तो बंगाल की चेतना है, यही तो असली बंगाल है हाँ मेरा आपसे यह आगरत जरूर है कि मा दुर्गा के पूजा के साथ ही आप दोगज की दुरी मास्क पहनने और अन्य नियमों का पालन भी पूरी निष्ठा से करेंगे साथियों बंगाल में उमा एलो घरे की सनातन परंपरा रही है दुर्गा पूजा के प्रारम में बोधन समहरों में मा का पारंपारिक आहवान भी इसी परंपरा का विधान है यहाँ दुर्गा को अपनी बेटी भी मानते है बेटी की तरह घर में उनका स्वागत करते है यह दर्शन इस्वरिय सत्ता से हमारा संतान और मा का यह रिष्टा यही हमारे आध्यात्मिक और सामाजित चिंतन का मुल्भुद आधार है इसलिए हमें सभी बेटियों को दुर्गा की तरह सम्मान करने की सिख दी जाती है नवरात्र में उनकी पूजा की जाती है और मा दुर्गा की पुजातो शाक्षात शक्ति की साधना है हमारी मा दुर्गा दारिद्र दूख भय हारिनी कही जाती है दुर्गती नाशिनी कही जाती है अर्थात वो दुखों को दरिद्रता को दुर्गती को दूर करती है इसलिए दुर्गा पुजा तभी पुरी होती है जब हम किसी के दुख को दूर करते हैं किसी गरीब की मदद करते हैं साथियों महिशा सुर का वद करने के लिए माता का एक आउश ही परियाप्त था लेकिन इस कार्य के लिए सभी दैविये शक्तियों को संगटित हो गई थी वैसे ही नारी शक्ति हमेशा हमेशा से भी सभी चुनोत्यों को परास करने की ताकत रखती है ऐसे में ये सभी का दाईत्व है कि संगटित रुप से सभी उनके साथ खड़े हूँ भारतिय जनता पार्टी के विचार यही है संसकार यही है और संकल्प भी यही है इसलिए देश में आज महिलाओं के ससक्ति करण का भी अभियान तेज गती से जारी है चाहे जन दन योजना के तहट बाईस करोड महिलाओं के बैंक खाते खोलना हो या फिर मुद्रा योजना के तहट करोडों महिलाओं को आसान रुण देना चाहे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान हो या फिर तीन तलाग के खिलाप कानून चाहे गरबावस्ता के दोरान मुक्त चेकप की सुविदा हो या फिर पोशन अभियान चाहे स्वच भारत के तहट गरों में सवचाले का निर्मा हो या फिर रसोई में धुएं से आजादी चाहे नाइट सिप में काम करने के अधिकार हो या फिर मैटनेटी लिव को बारा हफते से बढ़ा कर 26 हफते करना चाहे गहरी खदानों में भी काम करने की स्विकृती हो या फिर सेना में पर्मेनेंट कमीशन देश की नारी शक्ति को ससक्त करने के लिए निरंतर काम किया जा रहा है महलाओ की सुरक्षा को लेकर भी सरकार सजग है रेप की सजा से जुड़े कानूनों को बहुत सक्त किया गया है दुराचार करने वालों को मृत्यु दंड तक का प्रावधान हुआ है भारत ने जो नया संकल पर लिया है आत्म निर्भर भारत के जिन अभियान पर हम निकले हैं उसमें भी नारी शक्ती की बहुत बड़ी भूमी का है साथियों मैं बोले नात की नगरी काशी का सामसद हूँ काशी में मा दुर्गा माता अनपुर्णा के रूप में मिराती है मा के रूप में दुर्गा जी को हमेशा ये चिंता भी रहती कि उनकी कोई संतान भूखी न रहे कोई गरीब न रहे बांगला में कहते हैं आमार संतान जैनो थाके दूदे भाते मा दुर्गा का ये आशिरवात तभी पुरा होगा जब हमारा किसान आत्म निर्भर बने हमारा स्रमिक आत्म निर्भर बने हमारा देश आत्म निर्भर बने आत्म निर्भर भारत के इसी संकल्प से हमें सोनार बांगला के संकल्प को पूरा करना है हमें याद रखना है ये बंगाल की ही पवित्र धर्ति थी जिसने मायर देवा मोटा का पोड माथाय तुले नेरे भाई का गीत दिया था ये बंगाल की ही धर्ति थी जिसने आजहादी के अंदोलन में स्वदेशी को एक संकल्प बनाने का काम किया था बंगाल की ही धर्ति से गुरुदेव रविद्रना टैगोर और मंकिम चंद्र चेटर जी ने आत्मंदिर बर किसान और आत्मंदिर बर जीवन का संदेश दिया थ गुरुदेव ने लिखा था बांगलार माटी, बांगलार जौल, बांगलार बायू, बांगलार फॉल, पुन्य होग, पुन्य होग, हेव होगवार। इसलिए 21 सदी में आत्म निर्वर भारत का ये नया संकल भी बंगाल की धर्ती से ही मजबुरुत होगा। हमान बंगाल के गवरों को, बंगाल के उद्यम और बंगाल के उद्योग को, यहां की सम्रुद्धी और संपनता को नई उचाईयों पर पहुँचाना है। साथियों, बंगाल के तेज विकास के लिए, बंगाल के लोगों को मुलभुत सुविदाय पहुचाने के लिए निरंतर काम हो रहा है। प्रदान मंत्री आवास योजना के तहट बंगाल में करीब करीब तीस लाग गरीबों के लिए घर बनाए जा चुके हैं। उजवला योजना के तहट करीब करीब 90 लाग गरीब महिलाओं को मुप्त गैस कनेक्शन दिये गए हैं। प्रदान मंत्री जंदन योजना के जरिये बंगाल के लगबग चार करोड गरीबों के बैंक खाते खोले गए हैं। इतना ही नहीं। जल जीवन मिशन योजना के जरिये बंगाल के लगबग चार लाग गरों में पाइप से साब पानी पहुचाना के काम हुआ है। बंगाल के इंफास्ट्रक्टर के लिए कनेक्टिविटी सुधारने के लिए भी लगातार काम हो रहा है। कोलकाता में इस्ट वेस्ट मेट्रो कोरीडोर परियोजना के लिए भी साड़े आठ हजार करोड रुपे मनजूर किये गए हैं। नेपाल, भारत और बंगला देश के बीच संपर्ग बढ़ाने के लिए सैंकडो करोड रुपे की लागत से सड़क परियोजना पर कार्य चल रहा है। नेश्टनल हाइवेज हो, वाटर वेज हो, या फिर गाउं गाउं तक ब्रॉड बैंड कनेक्टिविटी है। हमारी कोशिज है कि बंगाल के आम जन के जीवन से मुष्टिले कम हो, उनका जीवन आसान बने है। साथियों, भाजपा की केंद्र सरकार ने पुर्वोदय का मंत्र अपनाया है। जहां सुर्योदय हम देखते हैं पहला, उसी दिशा का पुर्वोदय है। पुर्वी भारत के विकास के लिए निरंतर फैंसले लिए है। पुर्वोदय के इस मिशन में पस्चिम मंगाल को महत्वपुर्भूमी का निभानी है। मुझे भरोसा है कि पुर्वोदय का केंदर बनकर पस्चिम मंगाल जल्द ही एक नई दिशा की तरफ बढ़ेगा। हमारे सास्त्रों में कहा गया है या देवी सर्व भूतेशु सक्ति रुपेड संस्तिता हर्थात हर जन में मादुर्गाही शक्ति रुप से थीत है। हमें इसी भावना से पूरी ताकत से काम करना है जन जन तक पहुँचना है। हमारे सास्त्रों का कथन है या देवी सर्व भूतेशु शान्ती रुपेड संस्तिता हर्थात मादुर्गाही जन जन में शान्ती रुप से स्थीत है। इसलिए हमें शान्ती प्रेम भाय चारे की भावना से देश की एकता के लिए काम करना है। हमारे सास्त्रों का मंत्र है या देवी सर्व भूतेशु दयार रुपेड संस्तिता हर्थात मादुर्गाही प्राणियों में दया के रुप में विराज दी है। इसलिए हमें हिंसा के खिलाब अहिंसा से जीत हासिल करनी है। हमारी भावना है कि या देवी सर्व भूतेशु लक्ष्मी रुपेड संस्तिता यानि कि मादुर्गाही सभी के साथ लक्ष्मी रूप में रहती है। इसलिए हमें सबके सुख के लिए, सबके विकास के लिए काम करना है। हमें सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास इस मंत्र को लेकर आगे बढ़ना है। मुझे पूरा भरोसा है कि आप सबका ये तप, ये त्याग, ये साधना जल्द ही फली भूत होंगे। परिशे से मा दुर्गाओं मा कालीर काछे प्रार्थना कोरी जेनों प्रतिव हो छोर आमरा एई भावे माएर सेबाओं पुजो करे कोरे जेते पारी मा देशेरो जातीर उन्नती कल पे आमा देर आशिरवाद कोरों एई कामना कोरों वैसे बंगला भाषा में इतनी मिठास है मुझे मालूम है कि उच्चारण में कुछ नू कुछ कमी रही जाती है लेकिन फूर भी बंगला बोलने के मो से मैं खुद को रोक नहीं पाया हूँ तुर्टियों के लिए छमा के साथ ही मैं माद दुरगा के इस पवित्र पावन नवरात्री के पर्वपर सर जुका कर पढ़ाम करते हुए पुरे राश के कल्यान के लिए आप सब के साथ प्रास्णा में जूडने का गर्वा नुभव करते हुए मैं मेरी वाणी को विराम देता हूँ